लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवी वन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।
HUM फेस्टिवल के लिए अर्बन हार्ट में ऑडिशन खत्म, दो सौ से अधिक युवाओं, कवियों और कलाकारों ने किया प्रदर्शन।
ना हो तू उदास तेरे पास पास मैं रहूंगा जिंदगी भर, सारे संसार का।
तुमसे मैंने प्यार किया। Thank you.
क्या है ये सिलसिला, जानू ना मैं जानू ना।
तू हमारी थी, जान से प्यारी थी, तेरे लिए मैंने दुनिया संवारी थी।
मेरे ये गीत याद रखना, कभी अलविदा ना कहना।
एच यू एम यानी HUM फेस्टिवल दो हज़ार बीस के लिए बेलापुर में तीन दिवसीय ऑडिशन खत्म हो गया। छह मार्च से आठ मार्च तक प्रस्तावित इस फेस्टिवल में हिस्सा लेने के लिए दो सौ से अधिक लोगों ने अपना प्रदर्शन किया। हम के संस्थापक शायर नजर बिजनौरी ने बताया कि एच यू एम यानी हम हिंदी, उर्दू, मराठी इन त्रिभाषाओं को प्रोत्साहन देने का फेस्टिवल है, जिसमें कोई भी कविता, गीत, शायरी, डांस, कॉमेडी और सिंगिंग का हुनर दिखा सकेगा। उन्होंने कहा कि फेस्टिवल में फिल्म और साहित्य जगत की कई हस्तियां उपस्थित रहेंगी, जो त्रिभाषी रचनाकारों और कलाकारों का हौसला बढ़ाएंगी। फेस्टिवल में book fair, food stall, fashion show समेत तमाम कार्यक्रम भी आयोजित किए गए हैं।
सिंगर हो, डांसर हो, आर्ट कल्चर से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं, ये तीन दिन से फेस्टिवल चल रहा था और फेस्टिवल का ऑडिशन चल रहा था। फेस्टिवल की जो डेट है हमारी वो छः मार्च से आठ मार्च तक है। तीन बजे ओपनिंग होगी, रात दस बजे तक इवेंट होंगे। इक्यावन इक्यावन स्टॉल्स होंगी, उसमें खाने के स्टॉल्स हैं, बुक फेयर है और कल्चर की सारी स्टॉल हैं। टोटल हिंदुस्तानी, हिंदुस्तान के अलावा कोई चीज़ यहाँ प्रेजेंट नहीं होगी। और ये H Hindi, U Urdu, M Marathi, तीन ज़बानें और तीनों ज़बानों की तहज़ीब, थ्री लैंग्वेज थ्री कल्चर, ये एक मिशन है हमारा। इसमें बॉलीवुड से बहुत सारे लोग आएंगे। जावेद सिद्दीकी साहब हैं, एक बहुत ही बड़े राइटर हैं, स्क्रीन प्ले में उनका एक बड़ा नाम है, उनकी बहुत सारी फिल्में आप लोगों ने देखी होंगी, आने वाली नस्ल ने भी देखी। उमराव जान डायलॉग राइटर हैं, उमराव जान उन्हीं की थी, दिल वाले दुल्हनिया उन्हीं की थी, राजा हिंदुस्तानी उन्हीं की थी, बाजीगर उन्हीं की थी, डर और बहुत सारी फिल्में, कई बड़े अवार्ड, फिल्म फेयर और तमाम ये हो चुकी हैं। मराठी और हिंदी फिल्मों का और मराठी और हिंदी पूरे हिंदुस्तानी तहज़ीब का एक बड़ा नाम है सचिन पिलगांवकर।
वो अपने आप में मुकम्मल एक हम हैं, वो यहाँ आएंगे, उनके ख़यालात, उनसे मुलाकातें नवी मुंबई की होंगी। ये हिंदुस्तान की एक बड़ी तहज़ीब को तीन ज़बानें हिंदी, उर्दू, मराठी, इसके बग़ैर मुंबई और महाराष्ट्र बिल्कुल नहीं चल सकता। तो इसी पूरी तहज़ीब को हमने दर्शाने की कोशिश की है।
बेलापुर के सिडको अर्बन हाट में चले इस ऑडिशन कार्यक्रम में उपस्थित कुछ कलाकारों, शायरों और साहित्यिक संस्थाओं के प्रतिनिधियों ने भी अपनी भावनाएं व्यक्त करते हुए अनूठे HUM फेस्टिवल की सराहना की। आइए सुनाते हैं उन्होंने क्या कहा।
तीन दिन था ऑडिशन उसका जो है, तीसरा दिन था, लास्ट डे था और दिन ब दिन लोग जो है वो बढ़ते चले गए। परसों पहला दिन था, आज तो तकरीबन सिंगिंग में ही बीस पच्चीस लोगों ने हिस्सा लिया। उसके अलावा पोइट्री में, डांस में, जितनी वैरायटी है उसमें सभी कैटेगरी में जो है लोगों ने बड़े जोश से हिस्सा लिया। और ख़ास बात यह थी कि हिस्सा लेने वालों में सभी एज ग्रुप के लोग शामिल थे। बहुत इतने छोटे से पाँच छः साल के बच्चे से, बच्चियों से लेकर तो बड़ी उम्र के बुज़ुर्ग सीनियर सिटीज़न तक शामिल थे। और उसमें भी पोइट्री से लेके सिंगिंग से लेके डांस, कोई सेगमेंट ऐसा नहीं था कि जिसमें जो हिस्सेदारी नहीं हुई हो। और मैं समझता हूँ कि ये आहट है, ये आहट है उस प्रोग्राम की कामयाबी की जो छः, सात और आठ मार्च को यहाँ पर होने वाला है। हिंदी, उर्दू और मराठी का एक तारीख़ी प्रोग्राम, एक गंगा जमनी तहज़ीब की अलामत जो है इस फेस्टिवल में सबको नज़र आएगी। और मैं समझता हूँ कि इन तीनों दिनों में हम लोग इसको जो है गेज कर रहे थे और हमारे साथ बहुत सारे जजेस जो थे दूसरे दूसरे अलग अलग कैटेगरीज में इसको गेज कर रहे थे। तो मैं समझता हूँ कि हाँ, बॉलीवुड से भी बहुत सारे लोग थे। सिंगिंग के लिए जैसे गेज करने वाले बहुत अच्छे सिंगर्स थे, एक सिंगर साहब यहाँ पे अभी भी मौजूद हैं। उसी तरह से डांस के लिए जो एक बहुत अच्छी डांसर थी। नहीं, अलग अलग कैटेगरी में जो अपनी फील्ड के माहिर लोग हैं उन्हीं लोगों ने जो है बतौर जज इन तीन दिनों में जो है लोगों के ऑडिशन को गेज किया है। और मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छे रिजल्ट्स के साथ जो क्रीम है, जो इन सारे लोगों का जो निचोड़ एक्सट्रैक्ट बहुत अच्छा जो जो लोग होंगे जिन्होंने परफॉर्म किया है, वो लाजवाब परफॉर्मेंस जो है इन तीन दिनों में देखने के लिए मिलेगी। और मैं इस बैठे बैठे एज ए जज जब मैंने देखा बहुत सारे लोगों को, तो मुझे ये एहसास हुआ कि अगर ये प्लेटफॉर्म ना मिले या इस टाइप के प्लेटफॉर्म ना मिले तो नया टैलेंट कभी भी जो उभर कर बाहर नहीं आ सकता। किसी को भी जो है अचानक बड़ा प्लेटफॉर्म या बड़ा बड़ा स्टेज नहीं मिलता। ऐसी ही कोई कहानी शुरू होती है। हम जैसे हमारे नज़र भाई जैसे और दत्त साहब जैसे लोग हैं जो ऐसा प्लेटफॉर्म क्रिएट करते हैं, नए टैलेंट को बाहर आने का मौका देते हैं। और यही वजह है कि भारत में एक छुपा हुआ जो टैलेंट है वो न्यू बॉम्बे के जैसे इस इलाके में कभी इस किस्म का प्रोग्राम नहीं हुआ। छोटे मोटे प्रोग्राम हुए लेकिन कोई बड़ा इस नौइयत का प्रोग्राम नहीं हुआ। तो मैं समझता हूँ कि ये प्रोग्राम जो है एक मिसाल कायम करेगा और एक हिस्ट्री बन के रहेगा।
हिंदी, उर्दू, मराठी का जो ये एक त्रिवेणी है, इसमें क्या है, तीनों का मिलना और तीनों कल्चर, तीनों लिटरेचर, एक बहुत बड़ी बात है। एक शुरुआत करी है नज़र भाई ने और हमने मिलके, और सब लोगों का इतना इसमें सपोर्ट मिला है कि इसमें आगे जो है हम बहुत ज़्यादा और टैलेंट स्काउटिंग करके जिनको प्लेटफॉर्म नहीं भी मिलता उनको प्लेटफॉर्म देने की एक भरपूर कोशिश करेंगे।
हमारी जो तंजीम है वो बहुत लिटरेचर से और कल्चर से जुड़ी हुई है और बहुत सारे काम करती है उससे जुड़े हुए। हम का जो प्लेटफॉर्म है, जैसे कि नाम से ज़ाहिर है कि हिंदी, उर्दू और मराठी भाषाएं जो हैं वो सरहदों को जोड़ने का काम करती हैं, दिलों को जोड़ने का काम करती हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारा जो हिंदुस्तान है, हमारा जो भारत है, ये हमारा भारत गंगा जमनी तहज़ीब को पेश करता है, वो तहज़ीब जो सब ज़ुबानों से मिल करके बनी है। तो हम का जो प्लेटफॉर्म है उसका दो मकसद है, एक तो ये कि नया टैलेंट जो है वो सामने आए और दूसरा मकसद ये है कि आज के माहौल को देखते हुए यंगर जनरेशन को हमारी भारतीय संस्कृति, हमारी सभ्यता, हमारी तहज़ीब, हमारे तमद्दुन से अवगत कराना, उनको उनके अंदर इस तहज़ीब को लेकर के जागरूकता पैदा करना बहुत ज़रूरी है और हम जो है इस काम को बहुत अच्छी तरीके से करने की कोशिश कर रहा है।
Bureau report, T V one India.